साथियो राजिस्तान इंस्टिटीट के ओनलाइन प्लेटफोर्न पर आपका स्वागत एवम अभिनंदन है तो साथियो आप देख सकते हो 17.01.2022 आज ही की डेट में ये प्रेस नोट जारी हुआ है तो आप देख सकते हो J.E.N. भर्ती की विग्यप्ती को लेकर के आज ये प्रेस नोट जारी हुआ है तो इसमें मैं आपको बताऊंगा विग्यापन संक्या आपका ये दे रखा है 01.2022 और आपके लिए जो है ये भर्ती आचुकी है और मई भी 2023 में इसका एकजाम होने वाला है तो संभाविट डेट है इसकी मई इसमें पोस्ट आप देख सकते हो सार्जनिक निर्मान विवाग के कनिश्ट अवियंता सिबिल वालों की गेर अनुसिचित छेतर में 390 वेकेंसी है अनुसिचित वालों की मतलब टीएसप एरिया की 32 है नवन टीएसप की 390 है और टीएसप वालों की 32 है और कुल पद है सार्जनिक निर्मान विवाग में 422 जन स्वास्ते अवियंता यान्ता सिबिल वाले के 196 पद और टीएसप में 8 पद टोटल 204 कनिष्ट अभयानता सिविल डिप्लोमा दारक के 96 पद 5 टीएसपी में और टोटल 101 पद और कनिष्ट अभयानता यांतर की मतलब मेकनिक्स जो है वो इसमें 37 पद और 9 टीएसपी में नेल हैं बिल्कुल भी नहीं है टोटल 37 पद हो गए और कनिष्ट अभ्यंता यांत्र की विद्द डिप्लॉमा वालों की 26 और टोटल 26 है टीसप अरिया में इसमें है नहीं स्वायत सासन बिवाग जो है इसमें कनिष्ट अभ्यंता के 143 टीसप में 2 और टोटल 145 पद कनिष्ट अभ्यंता सिबिल डिप्लॉमा दारक 36 और टोटल 36 है टीसप में याँ निल देखा रखा है ये है स्वायत सासन बिवाग में तो इस प्रकार आपको कनिष्ट अभ्यंता जो है बिद्द्द वाले के चंबालीस पद कनिस्ट अभ्यंता बिद्धुत वाले जो डिप्लोमा धारक है उनके 11 है और यहाँ पर भी 11 है पद है यह आप देख सकते हो टोटल जो पद हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हो 1092 पद आपको देख रहे होंगे जिनमें 1092 में से 1040 तो हैं नोन टीएसपी के और बावन पद हैं टीएसपी अरिया के यह होगे नोन टीएसपी वालों के जो जनजाती चेतर में नहीं आते हैं और जो जनजाती चेतर में हैं उनके बावन पद हैं और टोटल इस बढ़ती में एक हजार बाण में पदों पर ये बढ़ती होगी तो यहाँ पर आप देख सकते हो ओनलाइन आप इमित्र वाले पर जा करके करवा सकते हो कितनी फीस रहेगी इसकी मैं आपको बता देता हूँ सभी category wise तो यहाँ पर आप देख सकते हो सामन्य वर्ग मतलब general category अर्थात cream layer जिनको हम बोलते हैं चाहे वो OBC वाला cream layer हो या MBC वाला cream layer हो cream layer का मतलब जिनकी आए जो है जिनके पतागी आए आठ लाग से अधिक है उनके जो है शाड़ चार सो रुपे लगेंगे चाहे वो MBC category का हो चाहे वो OBC का हो और general वालों के तो साड़े चार सो लगेंगे ही उसके बाद मैं बात करता हूँ non cream layer के OBC या MBC वाले मतलब जिनकी जो परिवार की आए आठ लाग से कम है उनके साड़े तीन सो रुपे इसमें लगेंगे उसके बाद जो विसेश योगे जन है PH physically handicapped हैं या पिर जो physically disabled है उनके लिए और SCST वालों के लिए इसमें ड़ाई सो रुपे फीस रहेगी मतलब दिब्यांग जन के लिए और SCST वालों के लिए ड़ाई सो रुपे इसमें फीस रहेगी तो ये आपकी जो है इसमें पारिबारिक आई के इसाब से इसमें फोरुम आपको लगाने होंगे लेकिन इसमें आप देख रहे होंगे कि कार्मिक बवाक के परिपत्र कर्मांग के यहां पर दे रखा है कि सभी वर्क के ऐसे अब्यर्ति जिनके पारिबार की वार्ट सिकाए डाई लाक रुपे से कम है के लिए अनुस्य स्जातिय जन जाति के समानी परिक्चा सुलक रुपे डाई सो रुपे दे हैं मतलब जिनके परिवार किया है धाई लाक से कम है MBC, OBC, SCST सभी में तो उनके लिए धाई सो रुपे इसमें फीस लगेगी यह आपकी जो है इसमें फीस के बारे में बताए गया है कि आपको होरूम किस प्रकार से भरना है कितने रुपे आपकी फीस लगेगी यह आपका पदों का जो है गयर अनुसे छेट के पदों का वरगी करन बताए गया है कि कौन से सामानने के लिए कितने है सामानने पुरुस या महिला के लिए बिदवा के लिए परित्यक्तिया के लिए सभी के पदों का विवरन यहाँ पर इसमें दिया गया है ठीक है? इसके सामने आप देखते रहें आपको जो भी category से आप related है उनके पदा आप इसमें देख सकते हो इसमें आपको पूरी जानकारी इसमें दी गई है 36,000 अक्षिन के बारे में कुल कितने LDACP के कतने पदें सभी के बारे में इसमें बताए गया है उसी प्रकार अनुसोचे छेत्र के प्रतेक बवाग के पदों के बारे में आपको फूर्ण इसमें विवरंद दिया गया है और इसमें आपको मैं एक बार बता देता हूँ कितना आपका वेतन इसमें मिलने वाला है तो वेतन के बारे में भी बात करेंगे साथ में फॉर्ण कौन भरेगा केवल बीटेक वाले अब बढ़ती हैं वो इसमें फॉर्ण भरेंगे जैसे 100 पोस्ट हैं तो 100 में से 2 जो है इसपोर्ट बारी लगेंगे तो एक हजार च्छान में बान में जितनी पद हैं उनके इसाब से आप देख लें हर सौ सीट पर दो कंडिडेट से लगेंगे इसमें इसमें प्रावधान आपको दिया गया है तो आप इसे परद कहर के पू में एक बार आपको बता देता हूँ दिब्यांग जन के लिए भी इसमें 4% आरक्षन का प्रापधान किया गया है ठीक है तो उसके बाद मैं आपको यहां पर वेतन के बारे में भी बताने वाला हूँ तो वेतन के बारे में आपको क्या जो है वेतनमान दिये जाएगा तो इसमें जो है आपके HR ए बगेरा या फिर DA बगेरा ये सभी इसी में जुड़ेंगे ठीक है उसके पाद आपकी सेलरी 41-42,000 के आज पास रहेगी प्रोवेशन पूरा होने के बाद ठीक है तो यह आपका वेतरमान रहेगा यहां पर आपको 33,800 वेसिक L10 में आप आते हैं तो ध पातरता के लिए जो है आपको यहां पर बताए गया है कि कौन से उसमें आपको क्या डिगरी चाहिए तो यहां पर आपके सभी जो है सिविल वालों के लिए भी इसमें डिगरी धारियों के लिए भी बताए गया है कि बारत में बिदी द्वारा इस्थापित बिद्याले अ करिश्ट अब्यांता बिद्दू डुपलोम अधारी की पदों के बारे में सभी की इसमें कौलिफिकेशन आपको दी गई है आप वीडियो को पॉज करके इन सभी को पढ़ सकते हो कि आपको जो है किस से फोरूम लगाना है उन सभी की आपको योगता के बारे में आपर बताय गया है जिस भी बबाग से भी आपको इसमें फौर्रा लगाना है सभी की जानकारी आपको मैंने इसमें जो है दे रख़ी है तो यहाँ पर आप देख सकते हो सब कुछ यहाँ पर आपको बिग्यपती में मिल जाएगा यह आपके पूरी जानकारी है आपको जो है चरित्र प्रमान पत्र सास्त प्रमान पत्र ये सभी जोइनिंग के टाइम चाहिए होते हैं और ये फिलाल के लिए आपको कोई ऐसी आप सकता नहीं है आई यो इसमें आपको मिनीमम 18 साल का होना चाहिए अधिकतम 40 साल तक ठीक है और ये भी एक जनवरी 2023 तक आपकी 18 साल हो रही है इसमें फ्रम बढ़ने के लिए पात्र हो उसी प्रकार सभी भरतियों में एक जनवरी 2023 तक आपकी एज 2018 हो रही है तो आप फ्रम बढ़ने के लिए eligible रहोगे जैसे कि लेव असिस्टेंट लाइब्रेरियन जितनी भड़ती आने वाली हैं सभी में एक जनवरी 2023 तक यह दिया आपकी आई 18 साल हो रही है तो आप forum बढ़ने के लिए योग्य हो यह पूरी आपकी पूरी जानकारी इस बिग्यप्ती में दी गई है पैंसन आपको इसमें जो है अनसदाई मिलेगी बाकी और तो इसमें आपके परिक्चा का जो संभाविट डेट है वो मई 2022 है यहां पर मई 2022 में आप देख सकते हो जो है आपके पेपर हो सकते हैं तो यह आपकी जो है पूरी अपडेट हमारे चैनल पर समय पर मिलती रहे है यहां पर हर्षाद सर्मा के अद्यक जो है उसके यहां पर साइन आपको दिख रहे होंगे धन्यवाद